पंजाब के मोगा में जिला प्रशासन का लगातार कोई न कोई लापरवाही करने के मामले सामने आ रहे हैं। वहीं इस लापरवाहियों से खामियाजा जनता को भुगतान करना पड़ रहा है। इस लापरवाहियों की बढ़ोतरी लगातार हो रही है, लेकिन कांग्रेस सरकार का इस ओर कोई ध्यान नहीं है। इन लापरवाहियों को रोकने के लिए मोगा जिला की सभी ट्रेड यूनियन ने मिलकर मोगा के मेन चौक में दो घंटे के लिए धरना प्रदर्शन किया और सरकार और प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की। वहीं सरकार को इसको जल्दी रोकने की चेतावनी भी दी। इस मौके पर जिला ट्रेड यूनियन के प्रधान जगजीत सिंह चहल ने बताया कि यह धरना जिला प्रशासन के खिलाफ किया गया है।